Hello students, exercise 10.2 question number 11 discuss करने वाले हैं आज हम। देखो क्या कह रहा है इसमें, prove that the parallelogram circumscribing a circle is a rhombus. ठीक है, तो ये एक सर्कल है आपके पास और इसके चारों ओर मैंने एक आपका क्या बना दिया, पैरेललोग्राम बना दिया। नेमिंग दे रहा हूं मैं ए बी सी डी, और ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट हो गए ई एफ जी एच, ये आपका सेंटर ओ हो गया। ठीक है, के तो देखो गिवन कंडीशन क्या है आपको, गिवन कंडीशन है कि A B C D is a parallelogram. अगर पैरेललोग्राम है तो अपोजिट साइड्स इक्वल होंगी, A B equals to C D and A D equals to B C. ठीक है सर, इसको मैं मेरी फर्स्ट इक्वेशन मान रहा हूँ। आगे सुनो, अब मुझे टू प्रूव क्या करना है, टू प्रूव करना है A B C D is a rhombus. Rhombus का मतलब क्या हुआ, A B equals to B C equals to C D equals to D A, मतलब चारों साइड इक्वल करनी है इन शॉर्ट। सबसे पहले कंस्ट्रक्शन कर लेता हूँ। ठीक है सर, करो करो सर करो, कंस्ट्रक्शन करो। कंस्ट्रक्शन क्या करूंगा मैं इसमें, मुझे कुछ नहीं करना, सिंपली ज्वाइन करना है O F, O G, O H और ओ ई को। ठीक है सर, कर लो ज्वाइंट। कर लिया ज्वाइंट? हाँ सर कर लिया ज्वाइंट। अब मेरी बात सुनो, अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। इनको ज्वाइंट करने के बाद आपको ये एक एक क्वाड्रिलेटरल का पार्ट दिख रहा होगा। हाँ सर, अगर यहाँ मैं कह सकता हूँ, क्या कह सकता हूँ, एफ बी जो है वो बी जी के इक्वल है। क्यों? क्योंकि सर ये है आपके पास equal tangent, equal tangent from a common exterior point, common exterior point, जिसको आप कहते हो थ्योरम 10.2। थ्योरम 10.2 में ये होता है कि टेंजेंट जो भी ड्रॉन है वो क्या होता है, इक्वल होते हैं। तो ये इसके इक्वल हो गया। अब लिखो ए एफ के लिए, ए एफ किसके इक्वल होगा सर, ए ई के इक्वल होगा। सेम चीज यहाँ भी नोट डाउन करनी है आपको। सामने देखो सी एच, सी एच जो है किसके इक्वल होगा सर, सी जी के इक्वल होगा। सी एच जो है इस टेंजेंट के इक्वल होगा। यहाँ भी यही चीज लिखनी है आपको। और कौन सा है भाई, डी एच, डी एच जो है वो ई डी के इक्वल होगा, जो है वो ई डी के इक्वल होगा। यहाँ भी आपको वही सेम चीज लिखनी है। सब इक्वेशन का नंबर दे रहा हूँ मैं, वन, आ, नहीं इसको टू देना पड़ेगा, टू थ्री फोर फाइव। यहाँ तक समझ में आ गया? हाँ सर। अब मेरी बात सुनना, क्या कह रहा हूँ मैं। अब मैं क्या करता हूँ, इन सबको ऐड कर देता हूँ। क्या करता हूँ, इन सबको ऐड कर देता हूँ। ठीक है सर, करो ऐड। मैं क्या ऐड कर रहा हूँ इक्वेशन, एक minute, add equation second, third, fourth और फिफ्थ। तो एक मिनट, इक्वेशन में ला सकता हूँ क्या उठा के यहाँ से?
हाँ आ तो सकती है यार, एक मिनट रुकना, wait a minute, wait a minute, इसको ऊपर करते हैं और इसको नीचे करते हैं। क्या कर रहा हूं मैं, ऐड कर रहा हूं इक्वेशंस को। Add equation one, sorry two, three, four, इनको ऐड करो। F B plus A F plus C H plus D H equals to B G plus A E plus C G plus E D. अब ध्यान देना, एफ बी और ए एफ क्या होगा, ध्यान दो, एफ बी और ए एफ दोनों को मिला के ए बी कह सकता हूँ कि हाँ सर कह दो। सी एच और डी एच, सी एच और डी एच दोनों को मिला के सी डी कह दूँ, हाँ सर कह दो। बी जी और ए ई, बी जी और ए ई तो यहाँ है, तो बी जी और सी जी मिला के बी सी कह दूँ, बी जी और सी जी मिला के बी सी कह दूँ, और ए ई और ई डी मिला के ए डी कह देता हूँ। ठीक है सर, ये आपके पास इक्वेशन आ गई जिसको हम नेमिंग दे रहे हैं सिक्स। अब आप देखो आपकी फर्स्ट इक्वेशन क्या थी भाई, ए बी और सी डी जो है वो इक्वल्स टू बी सी और ए डी, ये आपने प्रूफ कर लिया है। हाँ सर ये हमने प्रूफ कर लिया है। अब मैं क्या कह रहा हूं आपसे, अगर ये और ये साइड का सब इक्वल है इस साइड और इस साइड के, और ये इक्वेशन गिवन है फर्स्ट वाली इक्वेशन, इसको देखना कैसे यूज करेंगे हम। यहां मैं लिख रहा हूं from equation one, one equation क्या थी, A B equals to C D था, एंड एक मिनट, ए बी और सी डी और ए डी और बी सी, और A D equals to C D था, तो इसको पुट इन इक्वेशन सिक्स में पुट कर दो। सिक्स कौन सी है ये, देखो ए बी की जगह यहाँ मैं सी डी पुट कर सकता हूँ ना, हाँ सर, तो सी डी प्लस सी डी, ठीक है सर। यहाँ देखो बी सी की जगह मैं ए डी पुट कर सकता हूँ ना, एक सेकेंड, ए सी और A D equals to B C है, है ना, okay, A D equals to B C. मैं बी सी की जगह ए डी पुट कर सकता हूँ, कुछ भी पुट कर दो, ऐसे कोई फर्क नहीं पड़े दोनों में से। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे बी सी को एज इट इज रखता हूँ, इस ए डी की जगह बी सी रख देता हूँ, ठीक है सर। सी डी सी डी कितना हो गया सर, टू सी डी हो गया, और ये टू बी सी हो गया, कट गया, C D equals to B C आ गया। अब मेरी बात सुनो, A D equals to C D है, C D equals to B C है, B C equals to A D है, तो क्या देख रहे हो आप, फ्रॉम दिस फ्रॉम दिस हम क्या कह सकते हैं, A B equals to C D, C D equals to क्या निकला हमारे पास, बी सी, और बी सी के इक्वल में क्या था देखो हमारे ए डी। तो समझ में आया क्या? तो ये चारों साइड इक्वल हो गई क्या? हाँ सर हो गई। Hence A B C D is a rhombus. बताओ क्या नहीं आया क्वेश्चन नंबर 11 के अंदर? इजी है, कुछ भी नहीं है, पहले बेसिक कंसेप्ट लगाया, फिर जो पैरेलल वाली कंडीशन गिवन थी ना इक्वल्स वाली, उसको मैंने इस वाली इक्वेशन के अंदर पुट कर दिया मेरे पास, ठीक है। और जैसे ही एक पॉइंट क्लियर इक्वल निकला उसको मैंने गिवन पॉइंट से कंपेयर कर लिया, और चारों साइड इक्वल निकलने के बाद क्या हो जाता है रोम्बस, जिसकी फोर साइड इक्वल होती है। क्वेश्चन नंबर 11 कंप्लीटेड। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, गुड बाय।